माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के विरोध में national council for teacher education यानी एनसीटीई ने माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। एक एसएलपी फाइल करते हुए एनसीटीई ने इस सर्द के मौसम में गर्मी बढ़ा दी है। अंत तक बने रहिएगा। लगातार दो तीन दिनों में दो तीन राज्यों में सुनवाइयाँ हुई हैं, जिस पर क्या कुछ अहम बातें निकल करके आ रही है और माननीय सुप्रीम कोर्ट में अब 22 फरवरी 2022 को क्या होने जा रहा है, सब पर विस्तार से चर्चा करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। शुरुआत करेंगे उत्तर प्रदेश से। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि दो से तीन दिन पहले उत्तर प्रदेश के माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ की डबल बेंच में बीएड वर्सेज बीटीसी मामला सुनवाई के लिए लिस्ट किया गया था, लेकिन चूंकि 309 सीरियल नंबर पर होने की वजह से इस केस का नंबर नहीं आ पाया और उत्तर प्रदेश में सुनवाई नहीं हो पाई। पंजाब में डीएलएड, जिसे वहां पर ईटीटी के नाम से जाना जाता है, और बीएड के बीच जो विवाद मामला चल रहा था वो माननीय हाईकोर्ट में सुना गया। आप स्क्रीन पर पंजाब हाईकोर्ट का कोर्ट ऑर्डर कॉपी देख पा रहे होंगे। आज की सुनवाई में यही बातें निकल करके आई हैं। आप देख पा रहे होंगे 25 नवंबर 2021 को माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा जो एनसीटी के नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया गया था और इसके खिलाफ माननीय सुप्रीम कोर्ट में जो एक एसएलपी फाइल की गई थी, जिस पर 22 फरवरी 2022 को सुनवाई होना प्रस्तावित है और इसके संदर्भ में एनसीटी और केंद्र सरकार को माननीय सुप्रीम कोर्ट में नोटिस जारी किया था, उसके संदर्भ में यहाँ पर चर्चा की गई है। इसके अलावा बताया गया है कि हिमाचल प्रदेश में माननीय शिमला हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच ने अपने ही फैसले, जो कि 26 नवंबर 2021 को दिया गया था, उस पर 7 जनवरी 2022 की सुनवाई पर रोक लगा दिया, क्योंकि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने उस नोटिफिकेशन को ही रद्द कर दिया था। इसके बाद से अब इस केस की सुनवाई जो पंजाब में चल रहा है 30 मार्च 2022 को होना प्रस्तावित है। देखिए, अब किसी भी राज्य में सुनवाई का कोई भी मतलब नहीं रह गया है, क्योंकि माननीय हाईकोर्ट से ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट का रुख क्या होता है और माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो फैसला दिया जाएगा वही सभी राज्य मानने के लिए बाध्य होंगे। अब चलते हैं माननीय सुप्रीम कोर्ट में क्या कुछ नया हलचल हो रहा है। स्क्रीन पर आप माननीय सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट देख पा रहे हैं। यहाँ पर national council for teacher education के द्वारा एक एसएलपी फाइल किया गया है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा जो फैसला दिया गया था एनसीटी के 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को रद्द करने के संदर्भ में, उसको चैलेंज करते हुए यहाँ पर पूरा फाइल किया गया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इसमें कौन-कौन से रिस्पोंडेंट बनाए गए हैं, आप सब कुछ देख सकते हैं। द स्टेट ऑफ राजस्थान को भी और the directorate elementary education Rajasthan को भी बनाया गया है, जिसके द्वारा ये केस फाइल किया गया था राजस्थान में। और ये सभी चीज़ें जो वहाँ पर एजुकेशन बोर्ड थी और इसके अलावा जो रीट को लेकर के ये मामला कोर्ट गया था माननीय जोधपुर हाईकोर्ट में, सबको रिस्पोंडेंट यहाँ पर बनाया गया है। अब इस मामले को लेकर के बहुत कुछ चीज़ें होने वाली हैं 22 फरवरी 2022 को, क्योंकि ये अलग मामला है और पहले ही एक सुनवाई के दौरान माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एनसीटी और केंद्र सरकार को अपना पक्ष रखने के लिए बोला था। अब ये ये मामला और जो 22 तारीख को सुनवाई होने वाला मामला है, दोनों एक साथ टैग हो जाएंगी। लेकिन इसकी वजह से बीएड का पक्ष काफ़ी मजबूत हो गया है, क्योंकि उसमें केवल इनसे जवाब मांगा गया था। अब ये जवाब के साथ साथ एक मजबूत पैरवी भी रखने जाएंगे, क्योंकि इस बात से स्पष्ट हो चुका है कि ये खुद इस एक एसएलपी फाइल करके माननीय सुप्रीम कोर्ट का रुख कर चुके हैं। तो निश्चित तौर पर बीएड अभ्यर्थी जो अभी तक काफ़ी कमज़ोर दिख रहे थे, क्योंकि जो कानून बनाने वाले थे एनसीटीई, उनका उनके द्वारा पक्ष ना रखना कहीं ना कहीं उनको कमज़ोर कर रहा था। अब एनसीटीई के माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने के बाद से निश्चित तौर पर बीएड का पक्ष मजबूत है और केंद्र सरकार भी अब बीएड के पक्ष में पैरवी कर सकती है। इसके बाद से अब बीटीसी और बीएड का जो विवाद है माननीय सुप्रीम कोर्ट में एक अलग लेवल पर फिर से पैरवी देखने को मिलेगी आपकी दोनों पक्षों की तरफ से। क्या होगा भविष्य के गर्त में है, लेकिन 22 फरवरी 2022 का जो सुनवाई है बहुत ही अहम है दोनों पक्षों के लिए। हालांकि एक बार माननीय जोधपुर हाईकोर्ट में डीएलएड अभ्यर्थियों ने यह सिद्ध कर दिया है कि आप केंद्र सरकार या फिर एनसीटीई भले ही बीएड के पक्ष में पैरवी करें, लेकिन वहां पर दलीलों के हिसाब से बीएसटीसी का पक्ष ज़्यादा मजबूत था। लेकिन अब निश्चित तौर पर जो सही तरीके से अपना पक्ष माननीय सुप्रीम कोर्ट में रखेगा, जीत उसी पक्ष की होगी। इस पूरे मामले को आप किस नज़रिए से देखते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।